नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो हम लोग वर्ष 2021 के जनवरी से लेकर के दिसंबर के बीच में जो भी हमारे सबसे महत्वपूर्ण Current Affairs के प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को डिस्कस कर रहे थे और उसी क्रम में ये आज हमारा भाग तीन होगा। तो इससे पहले दो वीडियो में हम लोग ऑलरेडी 200 प्रश्नों को डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा है तो आई बटन पर आपको लिंक मिलेगी, वहां से आप उन वीडियोज को देख सकते हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Unacademy के ऊपर डेली मेरी दो क्लास होती है जिसमें हम लोग एक लाइव टेस्ट कंडक्ट करवाते हैं। तो अगर आपको group D का एग्जाम देना है तो दिन में 12 बजे वाली क्लास जरूर ज्वाइन करिए, क्योंकि इसमें आपके group D के जो साइंस के प्रश्न हैं उनका टेस्ट होता है और प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी आपको देखने को मिलेगी। और रात में 10 बजे वाली जो क्लास है इसमें हम लोग यही सारे प्रश्न जो यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं उनका लाइव टेस्ट होता है। तो दोनों लाइव टेस्ट में आप लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। क्लासेस बिल्कुल फ्री है। नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मेरी Unacademy प्रोफाइल का लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। नए साल पर Unacademy के ऊपर काफ़ी शानदार ऑफर भी चल रहे हैं, तो अगर आपको किसी भी कैटेगरी में कोई भी कोर्स परचेज करना है तो ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप लोग इस व्हाट्सअप नंबर के ऊपर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात कि इस संडे यानी कि 9 जनवरी के दिन Unacademy के दिन SSC में एक कॉम्बैट फिर से होगा। देखिए, इस बार के कॉम्बैट की खास बात यह है कि इस बार जो आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे वो हमारे जनरल अवेयरनेस और Current Affairs के होंगे। 40 मिनट का आपको समय मिलेगा और इसमें आपको 50 प्रश्न करने होंगे। अगर आप यहाँ पर 1 से 3 के बीच में रैंक लाते हैं तो एक साल का आपको बिल्कुल SSC का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलेगा। उसी प्रकार से जैसे जैसे आपकी रैंक होगी वैसे वैसे आपको किसी भी सब्सक्रिप्शन पर स्कॉलरशिप Unacademy की तरफ से दिया जाएगा। तो आपको पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगा, उसके ऊपर क्लिक करिए और इस टेस्ट में आप KV10 code use करके इनरोल कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री टेस्ट है और ये आपका होगा संडे को दिन में 12 बजे। तो चलिए अब इस वीडियो की हम करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न है कि हाल ही में कौन सा क्रिकेट खिलाड़ी अपने टेस्ट कैरियर में 100 बार नॉट आउट रहने वाला दुनिया का पहला खिलाड़ी बन गया है? तो ध्यान रखिएगा ये इंग्लैंड के हैं। आपको पता होगा कि 11वें नंबर पर ये बल्लेबाजी करने आते हैं। नाम इनका जेम्स एंडरसन है। पिछले साल भी ये चर्चा में इसलिए रहे थे क्योंकि इन्होंने टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट पूरा किया था और ये इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी ने यूरोपियन देश मोंटेनेग्रो में जो स्कीइंग की अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता हुई है इसमें जीता है कांस्य पदक? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। नाम इनका है आंचल ठाकुर। क्या है? आंचल ठाकुर इनका नाम है। तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। तो पहले तो आप यही ध्यान रखिएगा कि आंचल ठाकुर स्कीइंग की हमारे देश से खिलाड़ी हैं और ये भारत की पहली महिला बन गई हैं जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पर स्कीइंग में कोई मेडल जीता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने निम्न में से किस कैटेगरी में महिला कमांडो को शामिल करने की घोषणा की है? तो ध्यान रखिएगा कि जो हमारे यहाँ पर जेड प्लस की सिक्योरिटी होती है उसमें शामिल किया जाएगा महिला कमांडो को। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। देखिए इस प्रकार की जो सिक्योरिटीज होती हैं उसमें हमारे अर्धसैनिक बल के जवान होते हैं, बेसिकली ये सीआरपीएफ के जवान होते हैं। तो अब सीआरपीएफ में जो हमारी महिलाएं हैं वो आपको जेड प्लस सिक्योरिटी में देखने को मिलेंगी। तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के दुर्गम और पिछड़े क्षेत्रों में स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने हेतु मुख्यमंत्री वायु स्वास्थ्य सेवा एयर एम्बुलेंस की शुरुआत की है? तो ये जो एम्बुलेंस सेवा है ये शुरू की है उड़ीसा की सरकार ने। ऑप्शन फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में आईपीएल टीम सनराइजर्स हैदराबाद ने निम्न में से किस पूर्व खिलाड़ी को बल्लेबाजी कोच नियुक्त किया है? तो बल्लेबाजी कोच की बात करें, ये बनाया है इन्होंने ब्रायन लारा को। ध्यान रखिएगा सनराइजर्स हैदराबाद ने ब्रायन लारा को बनाया है बल्लेबाजी कोच और गेंदबाजी कोच इनके बने हैं डेल स्टेन। ये देख सकते हैं डेल स्टेन ये गेंदबाजी कोच हैं और ब्रायन लारा बने हैं बल्लेबाजी कोच। अगला प्रश्न है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने 100% साक्षरता के लिए किस अभियान को शुरू करने की घोषणा की है? तो 100% साक्षरता के लिए जो अभियान शुरू किया जाएगा इसका नाम है नव भारत साक्षरता अभियान। क्या नाम है? नव भारत साक्षरता अभियान नाम है। ऑप्शन यहाँ पर फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका और चीन के बाद यूनिकॉर्न कंपनियों के मामले में कौन सा देश तीसरे स्थान पर पहुंच चुका है? तो ध्यान रखिएगा जब किसी कंपनी की जो वैल्यूएशन है वह एक बिलियन डॉलर के ऊपर हो जाती है, यानी कि लगभग 7500 करोड़ के ऊपर हो जाती है, तो उसे हम लोग यूनिकॉर्न के नाम से जानते हैं। और अमेरिका और चीन के बाद में भारत में आपको सबसे ज़्यादा यूनिकॉर्न मिलेंगे। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने भगवान कृष्ण बलराम जगन्नाथ रथ यात्रा को एक वार्षिक राज्य उत्सव घोषित किया है?
वैसे अगर हम लोग जगन्नाथ रथ यात्रा की बात करें तो बेसिकली ये तो आपके मनाया जाता है उड़ीसा में, लेकिन इसके अलावा हमारे देश के अन्य राज्य भी हैं जहां पर ये मनाया जाता है और इसको अभी घोषित किया है पंजाब की सरकार ने। तो जरूर ध्यान रखिएगा, ऑप्शन फिलहाल हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय उद्योग परिसंघ के द्वारा निम्न में से कौन से आईआईटी संस्थान को इनोवेटिव संस्थानों में पहला स्थान दिया गया है? तो इनोवेटिव संस्थानों की बात करें, पहला स्थान मिला है आईआईटी रुड़की को। किसे? आईआईटी रुड़की को। ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य की सरकार ने ट्रांसजेंडरों को पुलिस में एक प्रतिशत आरक्षण देने की घोषणा की है? तो ट्रांसजेंडर को यहाँ पर एक परसेंट रिजर्वेशन मिलेगा और ये घोषणा की है कर्नाटक की सरकार ने। किसने? कर्नाटक की सरकार ने। तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश ने सतह से सतह पर मार करने वाली कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल प्रलय का सफल परीक्षण किया है? तो ये जो परीक्षण है इसको अभी किया गया है हमारे देश भारत के द्वारा। ध्यान रखिएगा, मिसाइल का नाम प्रलय है, ये सरफेस टू सरफेस मार करती है। ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस संस्थान ने जेम्स वेब स्पेस नामक दुनिया का सबसे बड़ा टेलीस्कोप लॉन्च किया है? तो ये जो टेलीस्कोप है इसे लॉन्च किया है अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा ने। ध्यान रखिएगा, नासा ने इसको लॉन्च किया है। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। आपने हबल टेलीस्कोप के बारे में जरूर सुना होगा, तो हबल टेलीस्कोप से भी ये तीन गुना बड़ा है और इसको अभी कौरू जो कि फ्रेंच गयाना में है वहां से लॉन्च किया है नासा ने। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस आयोग के अटल इनोवेशन मिशन ने वर्नाक्युलर इनोवेशन प्रोग्राम का अनावरण किया? तो आप सभी को पता होगा कि जो अटल इनोवेशन मिशन है वो आता है हमारे नीति आयोग के तहत। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में इफ्को टोक्यो जनरल इंश्योरेंस ने किसको अपने एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया? तो ये बन गई है एच ओ सूरी। क्या नाम है? एच ओ सूरी नाम है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय वायुसेना ने किस राज्य में जो हमने रसिया से पहला एस फोर हंड्रेड प्राप्त किया है इसको तैनात किया है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो जरूर ध्यान रखिएगा कि जो हमें पहला एस फोर हंड्रेड प्राप्त हुआ है रसिया से, इसको हमने तैनात कर दिया है पंजाब राज्य में। कहां पर है? पंजाब राज्य में है ये। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि हाल ही में किसने मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड जीता है? तो मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड की बात करें, ये मिला है अनिल प्रकाश जोशी को। किसे मिला? अनिल प्रकाश जोशी को मिला। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, अनिल प्रकाश जोशी को इसी साल पद्म भूषण पुरस्कार भी मिला है और अभी सामाजिक न्याय के लिए इनको यहाँ पर मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड भी दिया गया। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने Times Higher Education Asia Awards 2021 में digital innovation of the year का पुरस्कार जीता? तो ये जो पुरस्कार है इसको जीता है ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी ने। काफी महत्वपूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में अमेरिका में जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो यहाँ पर अगर हम लोग पहली भारतीय महिला की बात करें, नाम इनका अनाहत सिंह है। दरअसल ये एक बच्ची है तेरह साल की और ये आपकी जूनियर स्क्वैश ओपन जीतने वाली पहली भारतीय बन गई हैं। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में सैफ, आप सभी को पता होगा सैफ का मतलब होता है साउथ एशियन, जो हमारे यहाँ पर फुटबॉल होता है, तो अंडर 19 वीमेंस चैंपियनशिप में भारत किस देश से हारा है? यानी कि भारत हमारा उपविजेता रहा है। आपको बताना है विजेता कौन है, तो विजेता देश है बांग्लादेश। कौन है? बांग्लादेश है। ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा जो फाइनल मुकाबला है वो भारत और बांग्लादेश के बीच में खेला गया, जिसमें बांग्लादेश ने भारत को हरा दिया। बांग्लादेश की जो शहीदा अख्तर हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा गोल किए इस पूरे टूर्नामेंट में और इसीलिए मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर का अवार्ड भी उन्हें दिया गया। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी का जो खिताब है, खिताब नहीं है जी खिताब है, किस देश ने अपने नाम किया? तो ये जो ट्रॉफी है इसका खिताब जीता है कोरिया ने। किसने जीता? दक्षिण कोरिया ने जीता। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब ध्यान आपको क्या रखना है कि जो फाइनल मुकाबला है वो ढाका में खेला गया, जो कि बांग्लादेश में है। फाइनल मुकाबला खेला गया यहाँ पर कोरिया और जापान के बीच में, तो कोरिया ने जापान को हराया चार दो से, तो कोरिया ने जीता गोल्ड मेडल, जापान ने जीता रजत मेडल। और तीसरे पदक के लिए जो मुकाबला है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, जिसमें भारत ने पाकिस्तान को हरा दिया और हमने जीता है यहाँ पर ब्रॉन्ज मेडल। तो जरूर ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में किस बॉलीवुड अभिनेता ने अपनी पुस्तक बैचलर डैड का विमोचन किया है? तो ये जो पुस्तक है इसको लिखा है अभिनेता तुषार कपूर ने। ऑप्शन फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन यानी कि बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप 2021 में पुरुष एकल का जो खिताब है ये किसने जीता? तो पुरुष एकल का जो खिताब है ये सिंगापुर के लोह कीन यू ने जीता है। क्या नाम है? लोह कीन यू नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में नेतृत्व प्रतिबद्धता 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र महिला पुरस्कार किसने जीता है? तो ये जो पुरस्कार है इसको दिव्या हेगड़े ने जीता है। किसने जीता? दिव्या हेगड़े ने। तो ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं ये दिव्या हेगड़े हैं जो कि कर्नाटक की एक उद्यमी हैं और इन्हीं को अभी ये पुरस्कार दिया गया, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में वाडा की रिपोर्ट के अनुसार, यानी कि वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की रिपोर्ट के अनुसार शीर्ष तीन डोप उल्लंघनकर्ताओं में रूस पहले स्थान पर है, इटली दूसरे स्थान पर है। तो आपको बताना है तीसरे स्थान पर कौन देश है। तो तीसरे स्थान पे है हमारा देश भारत। कौन है? भारत तीसरे पे है। तो ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन चैंपियनशिप हुआ, इसके महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो महिला एकल वाला जो है इसको जीता है अकाने यामागुची ने। कहाँ के हैं? जापान के खिलाड़ी हैं। तो महिला वाला इन्होंने जीता है। और अभी मैंने आपको ऊपर ही बताया कि पुरुषों वाला जीता है लोह कियन यू ने। तो दोनों के बारे में ध्यान रखिएगा। ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में किस राज्य ने तीन नए जिले बनाने की घोषणा की है? तो राज्य का नाम है यहाँ पर नागालैंड। क्या नाम है? नागालैंड इस राज्य का नाम है। तो ऑप्शन सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो नाम थोड़े से अटपटे से हैं, ध्यान रखिएगा। एक तो आपका है से मिन्यू, एक है न्यू लैंड और एक का नाम है चुमू केदिमा। तो ये तीन जिले हैं जो कि नागालैंड की सरकार बनाएगी और इस प्रकार से नागालैंड में हो जाएंगे टोटल पंद्रह जिले। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। चलिए कमेंट में बताइएगा कि नागालैंड के इस समय हमारे सीएम कौन है। अगला प्रश्न है कि दिसंबर 2021 में किस संस्था ने दावोस में अपनी वार्षिक बैठक को स्थगित करने का फैसला किया? तो दावोस में जो वार्षिक बैठक होती है ये आपके वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की होती है हर साल जनवरी महीने में, और इस साल कोविड नाइन्टीन के कारण इन्होंने इसको स्थगित करने का फैसला किया है। तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किसे तीसवें जीडी बिरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो जरूर ध्यान रखिएगा कि ये जो पुरस्कार है के के बिरला फाउंडेशन देती है और ये पुरस्कार मिला है सुमन चक्रवर्ती को। वैज्ञानिकों के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है, तो सुमन चक्रवर्ती को मिला, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में किस राज्य की सरकार ने चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना को लॉन्च किया? तो ये जो बीमा योजना है इसको लॉन्च किया है राजस्थान की सरकार ने। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस राज्य में भारत के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट की स्थापना की जाएगी? तो वैसे हमारा एक प्लांट एमपी के रीवा में उद्घाटन किया गया था पीएम के द्वारा। उसके बाद में घोषणा ये की गई कि तेलंगाना में जो रामगुंडम का जलाशय है वहां पर सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट बनेगा। तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। तो देख सकते हैं 450 एकड़ की भूमि पर इसका निर्माण किया जाएगा और ये बनेगा रामगुंडम थर्मल पावर प्लांट के जलाशय पर। तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि विश्व का जो सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता है, यानी कि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, इसको लागू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बना? तो पहला देश बन गया है सिंगापुर। आपको पता होना चाहिए कि 2020 में कुल मिलाकर के तीन देशों ने, कुल मिलाकर के 15 देशों ने इसको साइन किया था, जिसमें से सिंगापुर पहला देश बना है जिसने इसको लागू कर दिया है। तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में, यानी कि पिछले साल जनवरी में, डीआरडीओ ने किस राज्य में नौसेना के साथ मिलकर पहले एयरड्राफ्ट कंटेनर सहायक एनजी का सफल परीक्षण किया था? तो ये किया गया था गोवा में। ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये है, तो गोवा में इसका परीक्षण हुआ था। ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में जानी मुलाक मेडल जीतने वाले विश्व के पहले क्रिकेट खिलाड़ी कौन बने? दो से तीन एग्जाम में ये प्रश्न ऑलरेडी आ चुका है, तो ध्यान रखिएगा नाम इनका है आजिंक्य रहाणे। क्या नाम है? आजिंक्य रहाणे नाम है। तो बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस आईआईटी संस्थान में भारत के पहले टेस्टेड तिहान सिस्टम को लॉन्च किया गया? तो ये जो पहला टेस्टेड तिहान सिस्टम है इसको लॉन्च किया गया आईआईटी हैदराबाद में, उस समय के जो हमारे शिक्षा मंत्री थे रमेश पोखरियाल निशंक जी द्वारा। तो ऑप्शन फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 जनवरी के महीने में जो प्रतिष्ठित इंजीनियर पुरस्कार है इससे किसको सम्मानित किया गया? तो ये मिला है हमारे रेलवे बोर्ड के उस समय के जो अध्यक्ष थे, नाम उनका है बीके यादव। तो ध्यान रखिएगा बीके यादव जो कि रेलवे बोर्ड के पहले सीईओ बने थे, उन्हीं को ये पुरस्कार मिला है। अच्छा, अभी हमारे रेलवे बोर्ड के नए सीईओ बने हैं इसी महीने जनवरी 2022 में नए सीईओ बने हैं। उनका नाम क्या है ये आप लोग नीचे कमेंट में बताइएगा। हिंट के लिए मैं आपको बता देता हूं, उनके नाम में भी आपको मिलेगा वीके, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में किस देश द्वारा formula one racer Lewis Hamilton को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया? तो ये जो उपाधि है ये दिया गया था आपकी यूके के द्वारा। ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में पीएम नरेंद्र मोदी ने कितने राज्यों में लाइट हाउस प्रोजेक्ट की आधारशिला रखी? तो ये जो लाइट हाउस प्रोजेक्ट है इसकी आधारशिला टोटल छह राज्यों में रखी गई। ऑप्शन डी हो जाएगा हमारा यहाँ पर करेक्ट। राज्य भी ध्यान रखिएगा क्योंकि ऑलरेडी ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। एमपी है, गुजरात है, तमिलनाडु, झारखंड, त्रिपुरा और है यूपी। अगला प्रश्न है कि जनवरी 2021 में International Union of Conservation of Nature and Natural Resources के एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप का सह अध्यक्ष देश कौन होगा? तो ध्यान रखिएगा ये प्रश्न भी ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है और इसका जो सह अध्यक्ष देश बना था? वो बना था हमारा देश भारत। दक्षिण कोरिया उससे पहले अध्यक्ष था, तो दक्षिण कोरिया के स्थान पर भारत बन गया है। ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 1 जनवरी 2021 को सोमा मंडल ने किस महारत्न कंपनी के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया? तो ये बहुत ही एग्जाम में पूछा जा चुका है, सेल इंडिया हो जाएगा, यानी कि steel authority of India limited. C होगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस शहर के पिंपरी चिंचवाड़ नगर निगम ने भारत के पहले सोशल इम्पैक्ट बॉन्ड के लिए यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ में समझौता किया? तो ध्यान रखिएगा, इनका नाम है पुणे। क्या नाम है? पुणे नाम है। तो पुणे ने इसके लिए समझौता किया था, सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत और बांग्लादेश के बीच में जो मैत्री सेतु अब शुरू हो चुकी है वह बांग्लादेश से भारत के किस राज्य को जोड़ेगी? तो ध्यान रखिएगा, ये भारत के त्रिपुरा को जोड़ती है। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ध्यान रखिएगा, जो हमारे पीएम हैं नरेंद्र मोदी साहब, वो सोमनाथ मंदिर ट्रस्ट के नए अध्यक्ष बन गए हैं। तो डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। चलिए आपके लिए यहाँ पर एक प्रश्न है। देखिए, अगर हम लोग सोमनाथ मंदिर की बात करते हैं तो हमारे देश के ये दूसरे पीएम हैं जो कि इस मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष बने हैं। इनसे पहले हमारे देश के एक पीएम हैं जो कि इस ट्रस्ट के अध्यक्ष रह चुके हैं। उनका नाम क्या है, आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा। अगला प्रश्न है, तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेले के पंद्रहवें संस्करण का जो आयोजन है ये किस राज्य में किया गया? तो ये जो आयोजन है ये उड़ीसा में किया जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हर साल राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय बालिका दिवस अगर आपसे पूछा जाए तो आपका उत्तर होगा 24 जनवरी। अगर आपसे पूछा जाए कि अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब होता है तो आपका उत्तर होगा 11 अक्टूबर। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, राष्ट्रीय वाला फिलहाल होता है 24 जनवरी को, तो ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में भारत और किस देश की नौसेना के बीच वरुण सैन्य अभ्यास के 19वें संस्करण का आयोजन किया गया? तो ये जो वरुण सैन्य अभ्यास है ये हम लोग करते हैं फिलहाल फ्रांस के साथ में। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो देख सकते हैं अरेबियन सी में 25 से लेकर के 27 अप्रैल तक इसके 19वें संस्करण का आयोजन हुआ था भारत और फ्रांस के बीच में। सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मार्च 2021 में भारत के नए मुख्य सांख्यिकी विद के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो यहाँ पर नियुक्ति हुई है जीपी सामंत की। किसकी? जीपी सामंत की। ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में national council of applied economic research की पहली महिला महानिदेशक कौन बनी? तो ये आपके अर्थशास्त्री थे विश्व बैंक में, नाम इनका पूनम गुप्ता है। तो ऑप्शन बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में नए राजस्व सचिव के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो नए राजस्व सचिव की बात करें, यहाँ पर नियुक्ति हुई है तरुण बजाज की। किसकी हुई? तरुण बजाज की। तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में सिडबी के नए सीएमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो सिडबी के जो नए सीएमडी बने हैं, नाम इनका है शिवा एस रमन। क्या नाम है? शिवा एस रमन इनका नाम है। और सिडबी की स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई थी। सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में नैसकॉम की पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो बात नैसकॉम की हो रही है, ध्यान रखिएगा रेखा एम मेनन इसकी महिला अध्यक्ष बनी है, तो सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में केंद्र सरकार के द्वारा नए वित्त सचिव के रूप में किसको नामित किया गया? तो नए वित्त सचिव की बात करें, यहाँ पर नॉमिनेट हुए हैं ऑप्शन नंबर बी, यानी कि टीवी सोमनाथन। क्या नाम है? टीवी सोमनाथन। और अजय भूषण पांडे का इन्होंने स्थान लिया है। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो पहले हमारे सुनील अरोरा साहब थे, अब उनके स्थान पर सुशील चंद्रा नए बन गए हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, तो ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2021 में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण के नए सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो ये प्रश्न भी ऑलरेडी परीक्षा में आ चुका है, जरूर ध्यान रखिएगा। इनका नाम है राम सेवक शर्मा। क्या नाम है? राम सेवक शर्मा नाम है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अप्रैल 2021 में मानसिक स्वास्थ्य के लिए किस डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया गया? तो ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, नाम इसका है मानस। क्या नाम है? मानस नाम है, तो फिलहाल डी हो जाएगा हमारा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2027 में पुरुषों के जो 50 ओवर क्रिकेट का विश्व कप है, इसका आयोजन कहां पर किया जाएगा? तो पहले तो आप लोग ये ध्यान रखिएगा कि 2023 वाला जो वर्ल्ड कप है ये होगा भारत में, ठीक है। उसके बाद में 4 सालों के बाद होगा 2027 में, वो होगा आपके दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे और नामीबिया में, तो जरूर ध्यान रखिएगा, सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2031 में जो पुरुषों के 50 ओवर क्रिकेट विश्व कप का आयोजन है ये कहां पर किया जाएगा? तो ये भी आप लोग ध्यान रखिएगा, इसका आयोजन होगा हमारे संयुक्त अरब अमीरात में नहीं होगा, ये होगा भारत और बांग्लादेश में। कहां पर? भारत और बांग्लादेश में 2031 में होगा। ऑप्शन फिलहाल बी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2024 में जो आईसीसी के पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप है, इसका आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो बात यहाँ पर पुरुषों वाले टी ट्वेंटी विश्व कप की हो रही है, तो ये होगा वेस्ट इंडीज और अमेरिका में। कहाँ पर होगा? वेस्ट इंडीज और अमेरिका में होगा। फिलहाल 2022 में जो होगा वो ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है, ये आपको ध्यान रखना है। और 2024 में ये होगा वेस्ट इंडीज और अमेरिका में, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2025 में आईसीसी पुरुष चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो आईसीसी पुरुष चैंपियंस ट्रॉफी की बात करते हैं, आतंकवाद वाला ये देश है पाकिस्तान। अब ये देखना बहुत ही दिलचस्प होगा कि 2025 में कौन-कौन से देश यहाँ पर खेलने जाएंगे, तो ध्यान रखिएगा आईसीसी भी मुझे लगता है थोड़ा पगला गया है, तो पाकिस्तान को इन्होंने होस्ट बना दिया है, फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2029 में आईसीसी पुरुष चैंपियंस ट्रॉफी का जो आयोजन है ये किस देश में किया जाएगा? तो ये जो चैंपियंस ट्रॉफी है ये होगा आपके भारत में। कहां पर होगा? भारत में होगा। ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट समिति के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो ध्यान रखेंगे आप लोग, जो पुरुष समिति है इसके अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, नाम इनका है सौरभ गांगुली। ध्यान रखिएगा आईसीसी में ये नियुक्त हुए हैं पुरुष समिति में अध्यक्ष के रूप में, तो सी हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, ये तो आपके बने हैं पुरुष समिति के, ठीक है, पुरुष क्रिकेट समिति के बने हैं। अगर आपसे महिला क्रिकेट कमेटी से पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा वेस्ट इंडीज की क्रिकेटर है जॉनी ग्रेव, जो कि महिला क्रिकेट कमेटी की अध्यक्ष बनी है, तो ऑप्शन सी होगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश विश्व का सर्वाधिक प्रेषण प्राप्तकर्ता बना है, यानी कि कौन सबसे ज्यादा रेमिटेंस प्राप्त करता है? तो ये प्राप्त करता है हमारा देश भारत। कौन करता है? भारत करता है, तो ऑप्शन फिलहाल डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में प्रकाशित पुस्तक लाल सलाम एक उपन्यास के लेखक या लेखिका कौन है? तो लाल सलाम की बात करें, ये लिखा है स्मृति ईरानी ने। किसने लिखा? स्मृति ईरानी ने लिखा, तो ऑप्शन फिलहाल ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय नौसेना के नए प्रमुख के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो नौसेना के नए प्रमुख की बात करें, नाम इनका है आर हरि कुमार। क्या नाम है? आर हरि कुमार इनका नाम है, तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा यहां पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि साहित्य 2020 के लिए जो 12वां मणिपुर राज्य पुरस्कार है इससे किसको सम्मानित किया गया? तो ये बहुत महत्वपूर्ण वैसे नहीं है, फिलहाल ध्यान रखिएगा, अगर आ गया है तो नाम इनका बेरिल थंगा है, सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न महत्वपूर्ण है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने नवंबर के महीने में कौन से राज्य में आदर्श गांव सुई का उद्घाटन किया है? तो ये जो आदर्श गांव बना है सुई, ये आपके बना है हरियाणा में। कहां पर? हरियाणा में बना है, तो सी हो जाएगा करेक्ट। हरियाणा में एक आपको जिला मिलेगा जिसका नाम है भिवानी, तो भिवानी जिले में आदर्श गांव बनाया गया है सुई को। और ध्यान रखिएगा भिवानी हमारे देश का पहला ऐसा जिला बन गया है जहां पर देश के दो राष्ट्रपति विजिट कर चुके हैं, तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में भारत कितने वर्षों के लिए यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड में चुना गया? तो भारत की अगर हम लोग बात करते हैं, ये चुना गया है चार वर्षों के लिए। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो जरूर ध्यान रखिएगा। भारत 2022 से 2025 तक यूनेस्को के कार्यकारी बोर्ड में चुना गया है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में बी डब्ल्यू एफ ने किसको लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया? बी डब्ल्यू एफ का मतलब है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, और इन्होंने जो लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार है ये दिया है दीपिका का पादुकोण के पप्पा को। क्या नाम है इनका? प्रकाश पादुकोण नाम है, तो ध्यान रखिएगा, सी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में किस केंद्रीय मंत्री ने उत्तर प्रदेश के पहले वायु प्रदूषण रोधी टावर का उद्घाटन किया? तो ये जो टावर है इसका उद्घाटन किया है महेंद्र नाथ पांडे ने। भारी उद्यम मंत्री हैं ये, कैबिनेट मंत्री हैं केंद्र सरकार में, उत्तर प्रदेश के चंदौली से ये सांसद हैं, तो इसका उद्घाटन इन्होंने किया है। ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा नोएडा में इसका निर्माण हुआ है, ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में किस खिलाड़ी ने 2021 डब्ल्यूटीए टेनिस टूर्नामेंट का खिताब जीता है? तो ये जीता है स्पेन की गार्बिन मुगुरुजा ने। किसने जीता? स्पेन की गार्बिन मुगुरुजा ने जीता। ऑप्शन फिलहाल हमारा बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। तो ये देख सकते हैं इन्होंने एनेट कोंटेवेट को हरा दिया जो कि एस्टोनिया की हैं, और ये खिताब जीता गार्बिन मुगुरुजा ने। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में ट्राइफेड के आदि महोत्सव के लिए किसे ब्रांड एम्बेसडर चुना गया? ये काफी महत्वपूर्ण है। तो नाम इनका है एमसी मैरी कॉम। क्या नाम है? एमसी मैरी कॉम को यहाँ पर ट्राइफेड ने आदि महोत्सव के लिए ब्रांड एम्बेसडर बना दिया है, तो ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि पीएम मोदी ने किस रक्षा कंपनी के द्वारा निर्मित हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर वायुसेना को सौंप दिए हैं? तो ये जो लड़ाकू हेलीकॉप्टर है ये बनाया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने, यानी कि एच ए एल के द्वारा इनका निर्माण किया गया है और अभी पीएम मोदी के द्वारा इनको सौंप दिया गया है आपके आर्म फोर्सेज को, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि नवंबर 2021 में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने किस राज्य में विश्व की जो सबसे ऊंची मोटरेबल सड़क है इसको बना करके रिकॉर्ड बनाया है? तो ये जो मोटरेबल सड़क है ये बनाई गई है आपके लद्दाख में। लद्दाख में आपने पढ़ा होगा एक पास के बारे में, तो पास का नाम है उमलिंग ला। तो ध्यान रखिएगा इसी उमलिंग ला के पास में 19,000 फीट की ऊंचाई पर यहाँ पर रोड बनाया गया है, तो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 2021 ट्रेस वैश्विक रिश्वत जोखिम रैंकिंग में भारत किस स्थान पर रहा है? तो अगर हम लोग ट्रेस की वैश्विक रिश्वत जोखिम की बात करें तो ध्यान रखिएगा इसमें हमारा देश है बयासीवें स्थान पर। अच्छा, जब मैं टेस्ट इसका ले रहा था तो उसमें बहुत सारे लोगों ने छियासीवां टिक कर दिया था। तो आपको ध्यान रखना है कि जो भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक है ट्रांसपेरेंसी वाला, उसमें हम रहे हैं छियासीवें स्थान पे। लेकिन ट्रेस की जो वैश्विक रिश्वत जोखिम रैंकिंग आई है नवंबर महीने में, इसमें हम लोग हैं बयासीवें स्थान पर। तो कंफ्यूज मत होइएगा, फिलहाल सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो इस साल बावनवा इंडियन, अ, इंडियन नहीं, international film festival of India हुआ, इसमें किसको पर्सनैलिटी ऑफ द ईयर के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये पुरस्कार मिला है हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को। किसे मिला? हेमा मालिनी और प्रसून जोशी को। बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में निम्नलिखित में से किस विभाग के अंतर्गत जीआई टैग दिया जाता है? ध्यान रखिएगा, तो हमारे यहाँ पर जो डिपार्टमेंट ऑफ डीआईपीपी है उसके अंतर्गत जीआई टैग दिया जाता है, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय पेटेंट कार्यालय कहाँ पर स्थित है? तो इंडियन पेटेंट ऑफिस की बात करें, 1913 के आसपास इसकी स्थापना हुई थी और ये आपको मिलेगा मुंबई में। तो ध्यान रखिएगा मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। अगला प्रश्न है कि भारतीय संसद के द्वारा कौन से वर्ष goods registration and protection act को पारित किया गया था? तो ये जो आपका एक्ट है ये 1999 में हमारी संसद ने पारित किया था, 2003 में इसको लागू किया गया था और इसी एक्ट के अंदर हमारे देश में जीआई टैग दिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा सी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारत में पहली बार वर्ष 2004-5 में किस उत्पाद को जीआई टैग दिया गया था? तो पिछले साल ये दो एग्जाम में प्रश्न पूछा गया था। ध्यान रखिएगा ये है आपके दार्जिलिंग की चाय। क्या है? दार्जिलिंग की चाय है जिसको सबसे पहली बार जीआई टैग मिला था, तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि कड़कनाथ मुर्गे के लिए किस राज्य को जीआई टैग दिया गया है? तो कड़कनाथ मुर्गे की बात करें, ये आपके होता है एमपी में। कहाँ पर होता है? एमपी होता है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं बिल्कुल काला काला मुर्गा है, इसका जो मांस है वो यूनिक होता है अपने आप में, तो ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के हाथ से बने मोजे और दस्ताने को जीआई टैग दिया गया? तो ये मोजे और दस्ताने हिमाचल प्रदेश के हैं, ऑप्शन सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के चंबा चप्पल को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो चंबा चप्पल है इसको जीआई टैग दिया गया है और ये हिमाचल प्रदेश का है, ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में किस राज्य के जुडिमा चावल वाइन को जीआई टैग दिया गया? तो जो आपकी जुडिमा चावल की वाइन होती है ये बनाई जाती है असम में। कहाँ पर होती है? असम में। तो फिलहाल बी होगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में किस राज्य के सिरारा खोग मिर्च, जिसे हम लोग हाथी मिर्च भी कहते हैं, और तामेंगलोंग ऑरेंज को जीआई टैग दिया गया? तो ये होता है मणिपुर में। उत्तर लिखा गया है नीचे भैया देख लीजिए, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में किस राज्य के खीरे को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो खीरा है वो होता है आपके नागालैंड में। कहाँ पर? नागालैंड में होता है। तो बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि सितंबर 2021 में किस राज्य की सोजत मेहंदी को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो सोजत मेहंदी है ये होता है आपके राजस्थान में। हाँ, तो दुल्हन सजाइएगा तो सोजत मेहंदी से सजाइएगा, क्योंकि ये जीआई टैग वाली मेहंदी है। तो ऑप्शन फिलहाल बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के चिन्नौर चावल को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो चिन्नौर चावल है ये होता है आपके एमपी में। कहाँ पर? मध्य प्रदेश में होता है। ऑप्शन डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के सफ़ेद प्याज को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो सफ़ेद प्याज है ये आपके महाराष्ट्र में होती है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। ये देख सकते हैं कुछ इस प्रकार के सफ़ेद प्याज है। फिलहाल ये फोटो तो शायद लहसुन की लग गई है। तो अलीबाग का जो व्हाइट ओनियन है इसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग दिया गया है और ये आपके अलीबाग तालुका में होता है महाराष्ट्र के, तो बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के कल्ला कुरुची वुड कार्विंग को जीआई टैग दिया गया? तो नाम से थोड़ा आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं। ये जो कल्ला कुर्ची वुड कार्विंग है ये आपके तमिलनाडु राज्य का है, तो बी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के एड्यूर मिर्च को जीआई टैग दिया गया? तो एड्यूर से आप लोग अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मिर्च है केरल की। कहाँ की है? केरल की है, तो बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के कुट्टी कट्टूर आम को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो कुट्टी कट्टूर आम है ये होता है आपके केरल में। कहाँ पर? केरल में, तो डी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य की करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया? तो ये जो करुप्पुर कलमकारी पेंटिंग है ये होती है तमिलनाडु राज्य में। ऑप्शन फिलहाल के लिए डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के लौंग के लिए जीआई टैग उसको दिया गया है? तो ये जो लौंग है वो होती है कन्याकुमारी में, तो कन्याकुमारी को लौंग को जीआई टैग मिला है और राज्य हो जाएगा तमिलनाडु, तो ए होगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2021 में किस राज्य के प्रसिद्ध वाडाकोलम चावल को जीआई टैग दिया गया? तो जो वाडाकोलम चावल है ये होता है आपके महाराष्ट्र में। कहाँ पर होता है? महाराष्ट्र में होता है। तो डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि वाडाकोलम जो चावल होता है इसको हम लोग झीनी राइस या फिर इसको हम लोग जीनी भी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि जून 2021 में किस राज्य के जीआई टैग प्राप्त जर्दालू आम को यूके हमने निर्यात किया है? तो जर्दालू आम की बात करें ये आपके बिहार में होते हैं, तो डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस राज्य के फाजिल आम की प्रजाति को बहरीन देश को निर्यात किया गया? तो ये जो फाजिल आम की प्रजाति है ये मिलेगी पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर है? पश्चिम बंगाल में है, तो ऑप्शन डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जो तेलिया रुमाल है इसके लिए कौन से राज्य को जीआई टैग दिया गया है? तो तेलिया रुमाल आपके तेलंगाना में बनाई जाती है, जिसके लिए जीआई टैग तेलंगाना को मिला है, तो ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस राज्य के केसर को जीआई टैग दिया गया है? यह प्रश्न ऑलरेडी दो तीन एग्जाम में आ चुका है, तो ध्यान रखिएगा केसर के लिए जो जीआई टैग है वो मिला है जम्मू कश्मीर को, डी होगा फिलहाल करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 में गोरखपुर टेराकोटा के लिए किस राज्य को भौगोलिक संकेतक टैग दिया गया था? तो ये जो भौगोलिक संकेतक टैग है ये मिला हुआ है आपके उत्तर प्रदेश राज्य को, तो बी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2020 के लिए किस राज्य को खोला मिर्ची के लिए जीआई टैग दिया गया? तो जो खोला मिर्ची है इसके लिए जीआई टैग मिला है गोवा को। किसे मिला? गोवा को मिला, तो ए हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। और आखिरी प्रश्न है आज का कि वर्ष 2020 में किस राज्य को काले चावल या फिर चकहाओ के लिए जीआई टैग दिया गया? तो ध्यान रखिएगा ये जो काले चावल के लिए जीआई टैग मिला है ये मिला है हमारे मणिपुर राज्य को, तो ऑप्शन फिलहाल के लिए सी हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से हमने तीसरे पार्ट में टोटल 300 प्रश्नों को डिस्कस कर लिया है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो कृपया करके नीचे कमेंट में जरूर टाइप करिएगा yes I can do it. और सबसे महत्वपूर्ण बात कि अगर आपने 2021 में कोई एग्जाम दिया है, आपके पास में उसका पेपर है, तो आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर भेज सकते हैं, जिससे आने वाले जो भी इस सीरीज में वीडियो होंगे उसमें भी उन प्रश्नों को शामिल किया जा सके। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।